भारत-बांग्लादेश के बीच नई दिल्ली में आज सीरीज का पहला टी-20 मैच जो है वो खेला जाना है। सूत्रों के मुताबिक आईसीसी के मैच रेफरी ने प्रदूषण को लेकर चिंता व्यक्त की है और कम विजिबिलिटी की वजह से मैच को रद्द किया जा सकता है, ऐसी खबरें भी हैं। इससे पहले बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरव गांगुली ने कहा था कि मैच को रद्द किया जाना संभव नहीं है। आज दिल्ली और आसपास के इलाकों में वायु की गुणवत्ता जो है एक्यूआई की अगर बात करें, लेवल की बात करें तो हज़ार के पार पहुँच चुका है और विजिबिलिटी काफी कम है। ऐसे में अब देखना होगा क्योंकि चार से पांच बजे का वक्त जो है वो बताया जा रहा है कि डिसीजन ले लिया जाएगा कि आज मैच खेला जाएगा या फिर मैच कैंसिल किया जाएगा। हमने देखा कि किस तरह से बांग्लादेश के खिलाड़ी जो हैं वो प्रैक्टिस के दौरान मास्क पहनकर ग्राउंड पर उतरे थे और मास्क पहनकर ही उन्होंने प्रैक्टिस की। जो इस वक्त दिल्ली और एनसीआर में हवा जो है वो जहरीली हो चुकी है और AIR QUALITY इंडेक्स अगर बात करें तो लेवल जो है इसका बढ़ता ही जा रहा है और ख़तरनाक स्तर से भी आगे कह सकते हैं कि प्रदूषण चल चुका है। अब देखने वाली बात होगी कि क्या मैच कैंसिल किया जाता है या फिर इसी स्थिति में खिलाड़ी जो है वो मैच खेलेंगे।